हालो एवरिवन तो हाउ तो स्पीक इंग्लिस फ्लुएंटली आज की इस वीडियो में यही बात करेंगे कि आप इंग्लिस फ्लुएंटली कैसे बोल सकते हैं वेरि इंपॉर्टेंट इस धाड वहब तोग्लियर अब इंग्लिस वर्ण इंग्लिष सम् ग्रामार पोर्शन राइड सो बेसिकली आपको सबसे पहले आपका थोड़ा सा बेसिकक ठीक होना चाहिए और कुछ नहीं चाहिए जो सिखाते हैं टीचर लोग वह ग्रामर एंड इस डैट वह उतना नहीं चाहिए बेसिक चाहिए जो आपको एट टेन क्लास तक सिक्स क्लास तक फाइब क्लास तक आपको मिल जाता है बट उस से जाधा important मैं यह बोलना चाहूंगा कि जो foreigner है वो कैसे English बोलते हैं क्या वो पैदा होते हैं उनको grammar सिखा दिया जाता है जी नहीं वो जो सुनते हैं वही समझते हैं वही directly बोलते हैं बट हम क्या करते हैं जब हम grammar सिखते हैं तो हम क्या करते हैं कि पहले उसको translate करते ह हैं हिंदी से English में and then हम delivered करते हैं इसमें एक छोटा सा gap आता है कुछ second का lag आता है इस वज़े से आफ्लेट नहीं हो पाते हैं तो इसके लिए सबसे best way है कि आप English देखना सुरू करें सुनना सुरू करें और बोलना सुरू करें धीरे धीरे आपका English automatically improve हो जाएगा आपको एक सबसे best example में देता हूँ आप देख लिजे जितने भी क्रिकेटर है almost दसमा बारह हुआ या फिर graduation क्यों है या फिर 10th ही है कुछ लोग तो 10th पास भी नहीं है एवन बिराट कोहली सिर्फ 10th पास है लेकिन उनकी English देखिए विलकुल foreigner type का बोलता है very smart English वो कैसे बोलना से कहें कभी आपने सोचा है simple English देखा सुना बोला practice किया और उन लोगों के बीच में रहा and at the end finally आप बिराट कोहली को देख लिजे कितना fluent और कितना fast English बोलते हैं so English is all about your practicing and learning and listening ना कि grammar पढ़ लो वो पढ़ लो बेसिक सरूरी है जो कि हर कोई पढ़ लेता है ओके सो आपको इस बात पर ध्यान से ही आप जो है English watch किजिए जो भी accent आपको समझ में आता वही English watch किजिए जो आपको पसंद है observation रखिए कि क्या बोल रहा है सब्टाइटल लगाईए अगर नहीं समझ में आरा स्टार्टिंग में movies देखते हैं English तो सब्टाइटल लगाईए Hindi and then आप watch किजिए लेकिन आप यही किजिए आप अगर इस तरीके से करेंगे तो day by day आपको खुदी नजर आएगा कि आप कि English improve वो रहे है जैसे कि मैं हिंदी बोलने वाला हूँ मैं बंगाल गया तो मैं आज बंगला बोलता हूँ हलो आछी तुम्ही कैमान आचो यह मैंने और मुझे तो बंगला का एक लि君क विवर्ड भी नहीं आता लिखने कैसे बंगला बोल लेता हूँ कि तुम्ही की कोर्चो कैनो जाच्छो की कैनो खाबो की खाबे जोल खाच्छी जो भी है सो मैंने तो कभी भी कोई बंगला नहीं मतलब कोई वर्ड पढ़ा इवेन आज भी मुझे नहीं आता पर मैं बंगला बोल लेता हूँ सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए